हे गाइस, मैं आरती शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ two healthy weight loss dessert, जिसे आप अपनी वेट लॉस डाइट में इजीली इंक्लूड कर सकते हैं। इजी टू प्रिपेयर है और गर्मियों के लिए बहुत ही बढ़िया है। और ख़ास बात यह है कि आप इसे अपने व्रत में भी ले सकते हैं। गर्मियों के लिए तो बहुत ही बढ़िया रेसिपी और ये एक पॉपुलर डिश है, रेसिपी है, जिसे हम shrikhand के नाम से जानते हैं। और ये आपको मैं दो तरीके से बता रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा यमी होती है और इसे आप ठंडा ठंडा गर्मियों में खाएं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। इस रेसिपी में कितनी calories है, nutritional Info, सारी चीज़ें मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप वहाँ पे चेक कर लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे hung curd लिया है। आप रात भर के लिए एक कॉटन के कपड़े में दही को डालकर और रख दीजिए, जिससे कि उसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए और इस तरीके से एक गाढ़ी दही मिलती है हमें, तो उसका यूज़ करना होता है हमें shrikhand बनाने के लिए। फिर मैंने यहाँ पे सोक्ड Kesar लिया है, सोक्ड बादाम ऐड कर रही हूँ लंबे लंबे कट करके। यहाँ पे पिस्ता को मैंने सोक्ड करके रखा है, इसको भी मैं कट करके इसमें ऐड कर दूँगी, आप ऐसे ही ऐड कर सकते हैं। और फिर इन सबको हम अच्छे से मिक्स करने से पहले इसको मीठा बनाने के लिए मैं इसमें हनी ऐड करूँ। आप अपनी पसंद का कोई भी स्वीटनर ऐड कर सकते हैं। और इन सबको हम अच्छे से अभी विस्कर की मदद से विस्क करेंगे जब तक ये एकदम अच्छे से स्मूथ सारी चीज़ें मिक्स ना हो जाए और एक फ्लफ़ी टेक्सचर ना आ जाए। अभी आप देख सकते हैं कितनी फ्लफ़ी हमारी ये दही लग रही है, जैसे लग रहा है कि विप्ड क्रीम है। तो बस हमारा ये kesarpista shrikhand बनकर तैयार है। आपने देखा ही कि ये कितनी इजी है। अब आप इसको अपने मनपसंद से गार्निश कर दिए कर, कर दीजिए। मैंने यहाँ पे सोक्ड Kesar के जो स्ट्रैंड्स होते हैं ना वो थोड़े से रख लिए थे, वो ऐड किए हैं, थोड़े से नारियल सूखे वाले और पिस्ता। और यहाँ पे अब जो ये दूसरी रेसिपी स्टार्ट हो गई है, ये भी बहुत ही अमेजिंग है, इसको भी आप ट्राई कर सकते हैं। मैंगो का सीज़न चल ही रहा है तो यहाँ पे मैंने मैंगो का यूज़ किया है। मैंगो को प्यूरी में बनाकर hung curd के साथ ऐड करना है, उसमें हनी ऐड करना है और उसके बाद आप इसमें चाहें तो ये elaichi का पाउडर ऐड कर सकते हैं, या अगर आप कोई और फ्लेवर देना चाहते हैं जैसे Kesar, तो वो भी ऐड कर सकते हैं। मैंने कुछ रोज़ पेटल्स ऐड किए हैं जो कि ऑप्शनल है। soaked pista और बादाम मैंने ऐड किया है। तो ये इन सबको भी अभी हमें अच्छे से विस्कर से अच्छे से विस्कर से विस्क करना है जब तक ये एकदम उसी तरीके से फ्लफ़ी और स्मूथ ना दिखने लगे। तो दोनों ही रेसिपी बहुत ही क्विक है, दोनों का फ्लेवर भी बहुत ही अमेजिंग है। गर्मियों में ये मस्ट ट्राई रेसिपी है और इस रेसिपी में ज़्यादा calories भी नहीं है और बढ़िया Protein रिच है, रिफाइंड शुगर का यूज़ नहीं है। तो बाज़ार वाले shrikhand से ये बहुत ही बढ़िया shrikhand की रेसिपी है जो कि आप फ्रेश बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। तो I really hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आप ट्राई करते हैं तो रेसिपीज़ आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पेज पर भेज सकते हैं या फिर मुझे मेल कर सकते हैं Learn Lively at the rate Gmail dot com पर। तो मैं आपको जल्द मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।